आज मेंटेनेंस के इस वीडियो में, सॉरी मशीन टेस्टिंग के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे maintenance of electric machine. Electric machine में स्टैटिक मशीन भी हो सकता है, आपका रोटेटिंग मशीन हो सकता है। तो दोनों मशीन के लिए हम मेंटेनेंस पढ़ेंगे सर आज यहाँ कि मेंटेनेंस का मतलब क्या होता है। कहता है वैसा activity, those activity which maintain the, which maintain the machine in proper operating condition, जो मशीन को प्रॉपर ऑपरेटिंग कंडीशन में मेंटेन रखता है उसी एक्टिविटी को हम क्या बोलते हैं सर, मेंटेनेंस बोलते हैं। जिसे हम आपको पढ़ करके बताते हैं। कह रहा है maintenance can be defined as those activities required to keep the equipment in operating condition so that it continue to meet a specification. माने वैसा एक्टिविटी जो मशीन को प्रॉपर ऑपरेटिंग कंडीशन में मेंटेन रखता है सो डैट उसका जो स्पेसिफिकेशन है, जैसे आउटपुट पावर, एफिशिएंसी, वो आपको कंटिन्यूअसली मिलता रहे, माने उसके स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डेंस आपको आउटपुट मिलता रहे, उसी एक्टिविटी को हम क्या बोलते हैं, मेंटेनेंस बोलते हैं सर। मेंटेनेंस आपका क्या है ना, मेंटेनेंस जो है वो किसी भी मशीन को, चाहे रोटेटिंग मशीन हो चाहे स्टैटिक मशीन हो, उसको आपका क्या होता है, प्रॉपर ऑपरेटिंग कंडीशन में मेंटेन रखता है, उसको फॉल्ट से प्रोटेक्ट करता है, डैमेज होने से बताता, बचाता है। प्रॉपर मेंटेनेंस माने प्रॉपर मेंटेनेंस से आपको क्या होगा, मशीन का जो जो आउटपुट है आप ज़्यादा से ज़्यादा उसका आउटपुट ले पाएंगे, आप में उसका जो लॉसेस है वो कम हो जाएगा, मशीन का लाइफ बढ़ जाएगा, मशीन का परफॉर्मेंस बढ़ जाएगा। तो प्रॉपर मेंटेनेंस से आपका मशीन का जो ऑपरेटिंग कंडीशन होता है वो सेटिस्फैक्ट्री रहता है सर। अब बात है कि मेंटेनेंस क्यों ज़रूरी है, तो मेंटेनेंस जैसे सपोज डैट आपका क्या है कि फ़ैन ही ले लो, तो फ़ैन ले लो तो बहुत दिन चलते चलते आपका क्या होगा, टेम्परेचर राइज होगा, तो बाइंडिंग का क्या होगा, इंसुलेशन रेजिस्टेंस धीरे धीरे डैमेज हो जाएगा, कैपेसिटर ख़राब हो जाएगा, आपका कैपेसिटर ख़राब होने के साथ आपका क्या होगा, मोटर आपका स्लो चलना शुरू हो जाएगा। तो जब तक प्रॉपर इसमें आपका क्या होगा, लुब्रिकेशन की भी आपको कभी-कभी ज़रूरत पड़ेगी, तो आप कुछ नहीं कर रहे हो तो आपका जो फ़ैन का जो प्रॉपर आउटपुट है वो आपको नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए आपका मेंटेनेंस इसलिए ज़रूरी है ताकि मशीन आपका प्रॉपर ऑपरेटिंग कंडीशन में मेंटेन रहे, उसका जो स्पेसिफिकेशन है, जैसे उसका प्रॉपर आउटपुट क्या है, उस एफिशिएंसी क्या है, उसका परफॉर्मेंस क्या है, वो आपको मिलता रहे। तो इसलिए आपका मेंटेनेंस ज़रूरी है सर। अब बात है कि मेंटेनेंस कितने तरह का होता है। मेंटेनेंस बेसिकली तीन तरह का होता है। एक होता है करेक्टिव और ब्रेकडाउन मेंटेनेंस, दूसरा होता है प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, तीसरा होता है सर आपका कॉन्ट्रैक्टेड मेंटेनेंस। ब्रेकडाउन मेंटेनेंस और करेक्टिव मेंटेनेंस तब हम करते हैं जब मशीन आपका फेल्यूर हो जाता है।
माने मशीन आपका ऑपरेट नहीं करता है, माने मशीन कम्प्लीटली ब्रेक डाउन कर जाता है, तब हम करेक्टिव मेंटेनेंस और ब्रेक डाउन मेंटेनेंस कहते हैं। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस कहता है सर, कहता है preventive maintenance, preventive maintenance is carried out to reduce the failure of equipment to minimum. कहता है प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का मतलब है सर मशीन को एक पर्टिकुलर इंटरवल ऑफ टाइम पर मेंटेन करना है, उसको जैसे इंस्पेक्शन करना, उसका लुब्रिकेशन का इंस्पेक्शन करना है, जैसे कोई आपका जैसे नट बोल्ट आपका लूज हो गया है उसको टाइट करना है, जैसे नट बोल्ट लूज होने से आपका वाइब्रेशन बढ़ जाएगा तो उसको प्रॉपरली इंस्पेक्ट करना है, धूल कण हो गया उसको हटाना है, मतलब प्रॉपरली क्लीन करना है, लुब्रिकेशन करना है, बाइंडिंग, बाइंडिंग को साफ सफाई करना है, वेंटिलेशन सिस्टम को चेक करना है, तो ये सब रूटीन मेंटेनेंस में आ जाता है। तो पहला करेक्टिव मेंटेनेंस, दूसरा ब्रेकडाउन मेंटेनेंस, आपका तीसरा जो है वो कॉन्ट्रैक्टेड मेंटेनेंस है। कॉन्ट्रैक्टेड मेंटेनेंस कहने का मतलब जैसे कोई बायर है और कोई सेलर है, हम मान लेते हैं सपोज that आप बायर हो और हम सेलर हैं, आपसे हमने कुछ इक्विपमेंट लिया तो उसमें एग्रीमेंट होता है कि हम दो साल तक आपको फ्री मेंटेनेंस देंगे, चाहे वो करेक्टिव मेंटेनेंस हो या प्रिवेंटिव मेंटेनेंस हो, हम दोनों मेंटेनेंस आपको क्या है सर एक साल के लिए या दो साल के लिए आपको फ्री में देंगे। तो ये कॉन्ट्रैक्टेड मेंटेनेंस होता है। जब हम समय जिस टाइम में हम इक्विपमेंट खरीदते हैं, आपसे खरीदते हैं, उसी समय ये एग्रीमेंट हो जाता है कि दो साल के लिए या एक साल के लिए हम आपका जो मेंटेनेंस है सर वो फ्री करेंगे, चाहे वो प्रिवेंटिव मेंटेनेंस हो चाहे वो करेक्टिव मेंटेनेंस हो, हम दोनों टाइप का मेंटेनेंस आपको फ्री करेंगे। तो ये कॉन्ट्रैक्टेड मेंटेनेंस होता है। और जब मान लो सपोज that आपका क्या है सर कि आपका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया, एग्रीमेंट ख़त्म हो गया, दो साल से ज़्यादा हो गया, तो अब जो होगा, अब जब हम मेंटेनेंस करेंगे तो आपसे चार्ज करेंगे, या फिर से हम क्या करते हैं कुछ पैसे दे करके उसको हम एक्सटेंड कर सकते हैं, एग्रीमेंट को बढ़ा सकते हैं। तो ये सब जो मेंटेनेंस हो गया वो कॉन्ट्रैक्टेड मेंटेनेंस में आ जाता है। अब बात है कि प्रिवेंटिव मेंटेनेंस क्या है। कहता है all electrical machine and equipment owing to wear and tear in one and more symptoms adjacent to the material by suffer partial or complete breakdown when the parts in any piece of equipment shows sign of damage they must timely repaired. जैसे बहुत सारा इक्विपमेंट हमारा प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का मतलब होता है ना sir regular inspection. Regular inspection ये आपका डेली इंस्पेक्शन हो सकता है, वीकली इंस्पेक्शन हो सकता है, फोर्टनाइटली इंस्पेक्शन हो सकता है, मंथली इंस्पेक्शन हो सकता है, क्वार्टरली इंस्पेक्शन हो सकता है, हाफ ईयरली इंस्पेक्शन हो सकता है, ईयरली इंस्पेक्शन हो सकता है। तो ये सभी जो इंस्पेक्शन है ये इसमें आपका बहुत अलग-अलग, जैसे आपका डस्ट क्लीनिंग करना, जैसे आपका लुब्रिकेशन करना, नट बोल्ट को टाइट करना, तो ये सब सभी किस में आता है, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस में आता है। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस क्या करता है ना, मशीन का जो फेलुअर होने का जो टेंडेंसी है उसको रिड्यूस कर देता है, उसको मिनिमम कर देता है। यह है प्रिवेंटिव मेंटेनेंस। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस आपका क्या है सर, फेलुअर हो जाता है मशीन तब नहीं किया जाता है, उस समय जो आपका मेंटेनेंस है वो करेक्टिव मेंटेनेंस या ब्रेकडाउन मेंटेनेंस होता है। लेकिन प्रिवेंटिव मेंटेनेंस मतलब मशीन ऑपरेटिंग कंडीशन में है, लेकिन ऑपरेटिंग कंडीशन में तो उसका फेलुअर होने की टेंडेंसी हो भी सकता है, तो उसी फेलुअर, फेलुअर होने की टेंडेंसी को कम करना है, रिड्यूस करना है बाय मेकिंग प्रॉपर मेंटेनेंस। तो इसी रिड्यूस करने की जो टेंडेंसी है, मतलब ये जो फेलुअर होने की जो टेंडेंसी है इसको रिड्यूस करने के लिए हम प्रॉपर आपका क्या करते हैं सर, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करते हैं। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस सिंपली समझो मशीन को प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में मेंटेन रखता है, मतलब मशीन के फेलुअर होने की जो संभावना है उसको रिड्यूस कर देता है, कम कर देता है उस संभावना को। ये है आपका प्रिवेंटिव मेंटेनेंस। अब जैसे क्या है सर कि प्रिवेंटिव मेंटेनेंस क्यों ज़रूरी है? प्रिवेंटिव मेंटेनेंस इसलिए ज़रूरी है ताकि मशीन आपका प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में रहे, मशीन प्रॉपर अपना जो आउटपुट है, जो स्पेसिफिकेशन है, जो रेटिंग है वो आपको मशीन से मिलता रहे, मशीन का परफॉर्मेंस बेटर हो, मशीन में टेम्परेचर राइज जो है वो विद इन लिमिट रहे, मशीन का जो बाइंडिंग का रेजिस्टेंस बढ़ रहा है विथ राइजिंग टेम्परेचर वो भी विद इन लिमिट रहे, मशीन का इंसुलेशन रेजिस्टेंस प्रॉपरली मेंटेन रहे। इसलिए आपका क्या है सर, रूटीन मेंटेनेंस जरूरी है। यदि रूटीन मेंटेनेंस आप प्रॉपरली करते हैं तो मशीन का लाइफ बढ़ जाएगा। मशीन का लाइफ बढ़ने कहने का मतलब है काफ़ी लॉन्ग टाइम तक, लॉन्ग से लॉन्ग टाइम तक आपका मशीन चलेगा, मशीन का फेल्योर होने की टेंडेंसी कम जाएगी। अब क्या है सर, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस में क्या-क्या आता है? प्रिवेंटिव मेंटेनेंस में आ, आप क्या-क्या कर सकते हो? इंस्पेक्शन कर सकते हो, कितना इंस्पेक्शन कर सकते हो, कितना बार-बार इंस्पेक्शन कर सकते हो। फिर कहता है शेड्यूल्स, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस के लिए शेड्यूल भी होता है, डेली शेड्यूल हो सकता है, वीकली शेड्यूल हो सकता है, फोर्टनाइटली शेड्यूल हो सकता है, हम्म, आपका मंथली शेड्यूल हो सकता है, क्वार्टरली शेड्यूल हो सकता है, हाफ ईयरली शेड्यूल हो सकता है, ईयरली शेड्यूल हो सकता है। कहता है advantage of preventive maintenance. Preventive maintenance के क्या-क्या एडवांटेज है? पहला कह रहा है it prevents unscheduled interruption to various machine and equipment and premature failure. माने परमानेंट फेल्यूर होने से आपका क्या करता है, मशीन को बचाता है। कंप्लीट ब्रेकडाउन होने से मशीन को क्या करता है सर, बचाता है। कौन? Preventive maintenance. दूसरा आपका एडवांटेज क्या है सर, कह रहा है satisfactory maintenance of machine and other equipment at low cost. आपका क्या है, जैसे रेगुलर आप क्या करोगे, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करते रहोगे तो जैसे आपका क्या है मशीन का बहुत सारे इक्विपमेंट जो है, बहुत सारे कंपोनेंट जो है वो काफ़ी लॉन्ग समय तक चलता है। लॉन्ग समय तक चलता है तो इसका मतलब है कि जैसे सपोज that nut bolt ढीला हो गया, तो नट बोल्ट ढीला हो गया तो आपका वाइब्रेशन होगा, तो वाइब्रेशन होने के कारण शाफ्ट का अलाइनमेंट बिगड़ सकता है, बियरिंग डैमेज हो सकता है। लेकिन हम प्रॉपर नट बोल्ट को टाइट करते रहेंगे सर तो आपका क्या होगा, शाफ्ट का अलाइनमेंट भी आपका नहीं बिगड़ेगा, शाफ्ट का अलाइनमेंट प्रॉपरली मेंटेन रहेगा, साथ ही साथ बियरिंग भी आपका लंबे समय तक चलेगा। लुब्रिकेशन यदि हम प्रॉपरली करते रहेंगे तो आपका क्या होगा, फ्रिक्शन कम होगा, बियरिंग बहुत ज़्यादा समय तक चलेगा। तो जो मेंटेनेंस का जो कॉस्ट है, जैसे आपका शेड्यूल मेंटेनेंस, जैसे मंथली मेंटेनेंस या क्वार्टरली मेंटेनेंस है, तो उसका कॉस्ट आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। समझ रहे हैं आप? तो ये है आपका सर प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का एडवांटेज। और क्या कहता है, it helps to, एक कहता है it reduce breakdown to a minimum and increases the efficiency of equipment and machinery. मतलब प्रिवेंटिव मेंटेनेंस क्या करता है सर, मतलब आपका जो फेलियर होने की टेंडेंसी उसको कम कर देता है, मशीन की इफिशियंसी बढ़ा देता है, मशीन का लाइफ बढ़ा देता है। ये इसका क्या है सर, एडवांटेज है। फिर कह रहा है it lowers wear and tear of machine and other equipment. इसका वियर और टीयर जो होता है मशीन का बहुत कम होता है। वियर और टीयर माने घिस जाना, ख़राब हो जाना। फिर कहता है it makes working condition better, machine की वर्किंग कंडीशन को इम्प्रूव हो जाता है by making proper preventive maintenance. Preventive मतलब ही हो जाता है ना कि मशीन को, मशीन के फेल्योर होने की जो टेंडेंसी उसको मिनिमम करना, प्रिवेंट करना, रोकना, ये होता है प्रिवेंटिव का मतलब। फिर है it increases the life of the machine, I already explain it. Less stand by equipment is needed. Stand by equipment का जो आपका नीड होता है वो कम जाता है by making proper preventive maintenance. जैसे स्टैंड बाय इक्विपमेंट की क्या ज़रूरत है, सपोज that आप अल्टरनेट जनरेटर से किसी गांव को सप्लाई दे रहे हो, तो जनरेटर आपका फेल्योर भी हो सकता है, तो फेल्योर हो सकता है तो हमको कंटिन्यूटी ऑफ सप्लाई मेंटेन करना है, इसके लिए जनरेटर की एक और यूनिट हम क्या करते हैं, इंस्टॉल रखते हैं, बगल में रखे रहते हैं कि अगर वो फेल्योर हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा तो हम इस जनरेटर से सप्लाई देंगे। तो जो जनरेटर आपका पावर शेयर करने के लिए आपका रेडी है वो स्टैंड बाई यूनिट कहलाता है। तो प्रॉपर प्रिवेंटिव मेंटेनेंस से क्या है सर कि फेल्योर होने की टेंडेंसी तो कम जाता है, तो फेल्योर होने की टेंडेंसी कम जाता है तो स्टैंड बाय इक्विपमेंट की जो रिक्वायरमेंट है वो भी आपका कम जाता है by making proper preventive maintenance. बहुत थ्योरी है भाई, इतना बोरिंग टाइप का लगता तो पूरा चीज़ें तो एक साथ हम दिमाग में याद नहीं रख सकते हैं, इसलिए हम बुक बगल में रख लिए हैं हेल्प के लिए। अब है classification of preventive maintenance.
क्लास प्रिवेंटिव मेंटेनेंस बेसिकली चार तरह के होते हैं। पहला है रूटीन मेंटेनेंस, फिर है पीरियोडिक मेंटेनेंस, तीसरा ओवरहॉल है, चौथा है मेंटेनेंस ऑन फॉल्ट। पहला रूटीन मेंटेनेंस, दूसरा पीरियोडिक मेंटेनेंस, तीसरा ओवरहॉल, फिर चौथा है मेंटेनेंस ऑन फॉल्ट। ये चार तरह के होते हैं प्रिवेंटिव मेंटेनेंस। अब क्या है सर, रूटीन मेंटेनेंस में क्या है, कह रहा है it should be carried out daily. Routine, जैसे पढ़ाई का रूटीन होता है, तो पढ़ाई का रूटीन थोड़ा है कि हम बनाते हैं वीकली रूटीन बनाते हैं कि एक सप्ताह पढ़े उसके बाद नहीं पढ़ेंगे, उसके बाद फिर पंद्रह दिन पढ़ बाद पढ़ेंगे, तो ये सब पढ़ाई में नहीं होता है। उसी तरह मशीन के मेंटेनेंस की बात होता है तो उसमें भी रूटीन मेंटेनेंस होता है। अब रूटीन मेंटेनेंस डेली कौन कौन सा, डेली थोड़े हम नट बोल्ट खोल करके टाइट करेंगे भाई, डेली थोड़े हम क्या करेंगे, बाइंडिंग का इंसुलेशन रेजिस्टेंस टेस्ट करेंगे, ये सब डेली में नहीं आता है। डेली में आपका क्या है सर, डेली में हम टेम्परेचर राइज टेस्ट कर सकते हैं, डेली डेली धूल कण हटा सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं, तो ये सब डेली में आ जाता है। कहता है sir it should be carried out daily if possible, यदि संभव हो। इट इंक्लूड विजुअल इंस्पेक्शन, आप जा कर के मशीन को देख सकते हैं, विजुअल करा है। माइनर रिपेयर, कुछ ज़रूरत हो तो माइनर रिपेयर भी कर सकते हो, such as replacement of a small parts, a small part, जैसे आपका नट बोल्ट थोड़ा ढीला हो गया, ख़राब हो गया, नाइट कस रहा है तो उसको रिप्लेस कर सकते हो। And adjustment of equipment so that it remains in operation, कुछ इक्विपमेंट को यदि लगे कि एडजस्ट करने की ज़रूरत है, एडजस्टमेंट एडजस्टमेंट की रिक्वायरमेंट है, तो आप उसे एडजस्ट कर सकते हो। कह रहा है routine maintenance include all work require in cleaning, cleaning भी रूटीन मेंटेनेंस में आता है। कह रहा है इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, डस्ट डर्ट को हटाना है, cleaning of fitting, tank cover, bushing, power transformer, cleaning of the fish. देखो आप कहता है रूटीन मेंटेनेंस में आपका क्या होता है सर, जैसे विजुअल इंस्पेक्शन आ गया तो विजुअल इंस्पेक्शन में या adjustment of a small equipment या स्मॉल पार्ट उसको एडजस्ट कर सकते हो, या रिप्लेसमेंट भी आ जाता है, अगर नट बोल्ट ढीला हो गया, टाइट नहीं हो रहा तो उसको रिप्लेस कर सकते हैं। क्लीनिंग भी रूटीन मेंटेनेंस में ही आता है। तो क्लीनिंग में आपका क्या हो गया, जैसे बियरिंग वगैरह हो गया, धूल कण जम गया जम गया तो उसको हटा दीजिए, या जैसे ट्रांसफार्मर की बुशिंग है वहाँ डस्ट वगैरह आपका क्या हो गया सर, आपका इकट्ठा हो गया तो उसको आप हटा दो। या जैसे कोई भी मशीन है उसका आउटर कवर है उस पर आपका धूल कण जम गया है तो उसको आप हटा सकते हैं, क्योंकि आपका धूल कण जमने से आपका क्या होता है, बाइंडिंग का इंसुलेशन रेजिस्टेंस आपका क्या हो जाता है, आपका डिक्रीज कर जाता है सर, उसका डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ आपका कम जाता है।
फिर है आपका पीरियोडिक मेंटेनेंस, कह रहा है it should be carried out weekly, माने साप्ताहिक होता है रूट आपका पीरियोडिक मेंटेनेंस। फोर्टनाइटली माने पंद्रह दिन पर, मंथली माने एक महीने पर, क्वार्टरली माने तीन महीने पर, हाफ ईयरली छः महीने पर, depending upon the requirement and condition of the machine. माने मशीन के कंडीशन और रिक्वायरमेंट के आधार पर हम रूटीन मेंटेनेंस कैरिड आउट करते हैं। Routine maintenance it means weekly हो सकता है, पंद्रह दिन पर हो सकता है, महीने में हो सकता है, क्वार्टरली हो सकता है, हाफ ईयरली हो सकता है। फिर है ओवरहॉल। ओवरहॉल ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। ओवरहॉल माने बहुत दिन बाद, माने एक दो साल बाद, जैसे कोई मोटर खरीद करके लाए हम रेगुलर एक साल तक दो साल तक हम क्या करें, उसको हम क्या किए, ऑपरेट करवाए, रन करवाए, मतलब उसको मशीन को हम चलाए। अब बात है ओवरहॉलिंग की बात है कि अब मशीन को हमको ओवरहॉलिंग की ज़रूरत है, माने रीवाइंडिंग, जैसे मोटर है उसको फिर से रीवाइंडिंग करना, या जैसे हमारा बुशिंग वगैरह है तो उसको हटा देना, या मान लो हमारा जो, अ, आपका ब्रश वगैरह उसको आपका रिप्लेस कर देना, नया ब्रश वगैरह लगाना, कम्यूटेटर वगैरह उसको रिप्लेस कर देना, रीवाइंडिंग करना। तो ये होता है ओवरहॉलिंग का मतलब। ओवरहॉलिंग जैसे आपका क्या बाइक ही ले तो ना, तो बाइक भी क्या है ना, साल डेढ़ साल के बाद आपका क्या होता है, इंजन को कम्प्लीटली ओपन किया जाता है, कम्प्लीटली इंजन खोला जाता है। इंजन खोल करके जैसे आप बाइक लिए तो वो बाइक लिए तो सर्विसिंग करने जाओगे तो ऐसे कुछ नहीं, आपका क्या होगा, मोबिल वगैरह चेक उक कर करके थोड़ा ब्रेक व्रेक टाइट कर देगा, हवा वगैरह देख लेगा, इस तरह करके उसको भेज देगा। लेकिन जब बाइक आपका क्या होगा, दो साल तीन साल हो जाएगा, तब उसको ओवरहॉल करता है इंजन को। ओवरहॉल माने कंप्लीट उसको ओपन करता है, ओपन करके उसका फिर से क्या करता है, रीअरेंजमेंट करता है, इसको ओवरहॉलिंग कहते हैं। फिर कहता है मेंटेनेंस ऑन फॉल्ट। फॉल्ट के समय आपका क्या है सर, मेंटेनेंस करना। फॉल्ट के समय आप क्या क्या, फॉल्ट जैसे suppose that machine completely break down कर गया, शट डाउन कर गया, तो शट डाउन कर गया तो सभी इक्विपमेंट थोड़े ख़राब हो गया होगा, कुछ इक्विपमेंट तो बचा हुआ होगा, तो जो इक्विपमेंट बचा हुआ उसका टेस्ट कर करके हमको साइड रख लेना है कि कौन अच्छा है, जो इक्विपमेंट ख़राब है उसको अलग कर लेना है। तो ये है मेंटेनेंस ऑन फॉल्ट। तो आपको रूटीन मेंटेनेंस सर आपको समझ में आ गया, सॉरी प्रिवेंटिव मेंटेनेंस आपको समझ में आ गया होगा कि प्रिवेंटिव मेंटेनेंस में क्या-क्या आता है। करेक्टिव मेंटेनेंस भी समझ गए होंगे, ब्रेकडाउन मेंटेनेंस। ब्रेकडाउन मेंटेनेंस आप तब करते हैं जब आपका कोई इक्विपमेंट कम्प्लीटली डैमेज हो जाता है, मतलब आपका कम्प्लीटली ब्रेक डाउन कर गया, शट डाउन कर गया, तो उस समय जो मेंटेनेंस करते हैं उसको करेक्टिव मेंटेनेंस और ब्रेकडाउन मेंटेनेंस। फिर आपका तीसरा क्या था, कॉन्ट्रैक्टेड मेंटेनेंस। वो मेंटेनेंस आपका बायर और सेलर पर डिपेंड करता है।
तो आशा करता हूँ कि आपको मेंटेनेंस समझ में आया होगा। हम जो आपको इस तरह बोलें, चूँकि देखो हम भी आपको क्या है सर, हमको पूरा चीज़ दिमाग में याद नहीं है, लेकिन इतना बुक आप बुक के हेल्प से आप भी समझ सकते हैं। आप थोड़ा सा मेहनत करने की कोशिश कीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। आपको नोट्स हम प्रोवाइड किए हैं, उसमें भी आपको preventive maintenance, corrective maintenance, breakdown maintenance सब लिखा हुआ होगा, एडवांटेज डिसएडवांटेज सब लिखा हुआ होगा। ये आपको याद करना, न्यूमेरिकल पार्ट है नहीं कि आपको हम न्यूमेरिकली हम समझा दें आपको। जो न्यूमेरिकल पार्ट है उसको हम अच्छा, हम तो आपको डील करवे किए हैं। जैसे आपका टेम्परेचर के साथ बाइंडिंग का रेजिस्टेंस कैसे राइज कर रहा है, कैसे मेजर करेंगे उसको, इंसुलेशन रेजिस्टेंस कैसे टेस्ट करेंगे उसको हम, जैसे आपका बैक टू बैक टेस्ट हो गया ट्रांसफार्मर का, ये सारा कुछ हम बताएं। जहाँ ज़रूरत पड़ेगा कि हमको न्यूमेरिकली समझाना है तो हम समझाएंगे, बाकी थ्योरेटिकली आप कर सकते हैं। फिर भी जैसे आपका क्या है सर्किट ब्रेकर का मेंटेनेंस वगैरह हो गया, और जैसे सेफ्टी फीचर, सेफ्टी के लिए हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक शॉर्ट शॉक से बचने का क्या-क्या उपाय है, वो सब चीज़ें हम आपको बताएंगे सर। ओवरव्यू दे देंगे, आप पढ़ लीजिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। Thank you.